हेलो, गुड मॉर्निंग सभी को। बच्चों, दो दिन हमारी क्लास नहीं हो पाई थी किसी कारणवश। आज से क्लासें कंटिन्यू रहेंगी और आज का अपना टॉपिक रहेगा कारक का। कारक कारक शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है करने वाला, किंतु व्याकरण में यह एक पारिभाषिक शब्द है। जब किसी संज्ञा या सर्वनाम पद का संबंध वाक्य में प्रयुक्त अन्य पदों, विशेषकर क्रिया के साथ जाना जाता है, उसे कारक कहते हैं। अब कारक की परिभाषा क्या हो गई कि वाक्य में जो प्रयुक्त संज्ञा सर्वनाम होती हैं उनका जिस रूप से अन्य शब्दों के साथ संबंध प्रकट होता है, खासकर किसके साथ, क्रिया के साथ जो संबंध जाना जाता है उसे क्या कहते हैं, कारक कहते हैं। अब कारक जो है वह दो शब्दों से मिलकर बना है। क्री धातु में अक प्रत्यय लगने से किस शब्द की रचना होती है, कारक शब्द की रचना होती है। क्री धातु है इसमें और अक प्रत्यय लगा हुआ है, क्या बन गया हमारे पास, कारक, करने वाला। तो कारक के कितने भेद होते हैं ये देखते हैं हम। कारक के आठ भेद होते हैं। Hindi में कारक के आठ भेद होते हैं। अब ये Hindi में आठ भेद कौन कौन से हैं इनको देखेंगे हम। कर्ता कारक होता है, कर्म कारक होता है, करण कारक होता है, संप्रदान कारक होता है, अपादान कारक होता है, संबंध कारक होता है, अधिकरण कारक होता है, अधिकरण, और एक हो जाएगा आपका संबोधन कारक। ये कारक के आठ प्रकार होते हैं और सभी के साथ परसर्ग का प्रयोग होता है, अर्थात कारक की जो विभक्ति चिन्ह है उन चिन्हों के माध्यम से ही संज्ञा सर्वनाम पद का संबंध वाक्य में अन्य पदों के साथ संबंध प्रकट होता है। जैसे कर्ता का कारक चिन्ह हो जाएगा ने, वैसे आपको सभी को याद भी होगा, बहुत पहले से ही रट रखे होंगे आपने, पढ़ते थे उसी टाइम से। कर्ता ने कर्म को करण से, यहाँ पे भी से आता है और यहाँ पे भी से आता है अपादान में, लेकिन ये जो से होता है ये जोड़ने का कार्य करता है और अपादान में जो से होता है ये अलग होने का कार्य करता है। ठीक है, कर्ता ने कर्म को करण से, संप्रदान को या के लिए, जैसे हम किसी को कुछ दे रहे हैं या किसी के लिए कुछ ला रहे हैं। ठीक है, अपादान से द्वारा अलग होने पर संबंध एक दूसरे के साथ, संज्ञा सर्वनाम का एक दूसरे शब्दों के साथ संबंध प्रकट होता है। जैसे का, के, की, रा, रे, री में यह मेरा है, आदित्य की बहन है, मेरी साइकिल लाल है, ये संबंध प्रकट।
और अधिकरण कारक होता है स्थान और समय का जिन शब्दों के माध्यम से पता चले, अर्थात में पर कहाँ है, ठीक है, कहाँ है और कहाँ पर है, तो में पर का बोध करवाता है, में पे और पर। और संबोधन का कारक, संबोधन कारक संबोधित करने के अर्थ में इसका प्रयोग होता है, जैसे किसी को बुलाने, किसी को पुकारने, किसी को चेतावनी देने के अर्थ में, जैसे हे भगवान सबको सद्बुद्धि दे, ठीक है, संबोधित करने के अर्थ में जिन और संबोधन का ये जो चिन्ह होता है विस्मय बोधक चिन्ह, इस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। तो ये थे हमारे पास कारक के आठ प्रकार। अब आगे देखते हैं हम विभक्ति। विभक्ति की बात हुई, विभक्ति क्या होती है? कारक को प्रकट करने के लिए संज्ञा या सर्वनाम के साथ जो चिन्ह लगाया जाता है उसे विभक्ति कहते हैं। प्रत्येक कारक का विभक्ति चिन्ह होता है, किंतु हर कारक के साथ विभक्ति चिन्ह का प्रयोग हो यह आवश्यक नहीं है। भी हमने जो आठ कारक के प्रकार पढ़े थे उन सभी में विभक्ति चिन्ह का प्रयोग होता है, तभी हम पहचान पाते हैं कि यहाँ पे कर्ता कारक है, कर्म कारक है, करण कारक है। लेकिन कुछ वाक्यों में हम देखते हैं कि विभक्ति चिन्ह का प्रयोग नहीं होता है, तो उस वाक्य में हम उस वाक्य के अर्थ के आधार पर उसमें पता लगाते हैं कि कौन सा कारक का प्रयोग हुआ है। तो हिंदी में कारक के आठ प्रकार हैं जो हम देख चुके हैं, और सभी का जो विभक्ति चिन्ह है, परसर्ग है, वो भी हम देख चुके हैं। कर्ता ने कर्म को करण से जुड़ने के अर्थ में, संप्रदान को के लिए, अपादान से अलग होने के अर्थ में, संबंध का के की, रा रे री, ना ने नी आदि का प्रयोग होता है। अधिकरण में पर और संबोधन हे ओ अरे आदि। ठीक, तो हम सबसे पहले देखते हैं कर्ता कारक, कार्य को करने वाला। क्या होता है कर्ता कारक? कार्य को करने वाले का बोध कराता है, अर्थात क्रिया की करने वाले को क्या कहते हैं? कर्ता कहते हैं। भाई क्रिया किसके द्वारा की जा रही है वह क्या होता है? कर्ता होता है। कर्ता कारक का विभक्ति चिन्ह होता है और विभक्ति का प्रयोग कारक के साथ केवल भूतकालिक क्रिया होने पर होता है। जैसे हमारे पास एक वाक्य है, अभिषेक पुस्तक पढ़ता है, इसमें भी तो क्या है? कर्ता कारक है। भाई पुस्तक पढ़ने का कार्य कौन कर रहा है? अभिषेक कर रहा है, अर्थात अभिषेक ने पुस्तक पढ़ी। अब यहाँ पे देखो ने परसर्ग का प्रयोग नहीं हो रहा है, अभिषेक पुस्तक पढ़ता है, वाक्य कैसा है? वर्तमान काल का है। ठीक है, वाक्य कैसा है? वर्तमान काल का। अब कारक के साथ अगर ने परसर्ग का प्रयोग होता है तो वाक्य क्या बन जाएगा? भूतकाल का। ठीक है, क्रिया कौन सी हो जाएगी? भूतकाल की। देखो अब इसी वाक्य को करते हैं हम, अभिषेक ने अभिषेक ने पुस्तक पढ़ी। क्या हो गया वाक्य हमारे पास? अभिषेक ने पुस्तक पढ़ी। अब ने परसर्ग का प्रयोग करने से जो क्रिया होती है वो कौन सी हो जाएगी? भूतकाल की क्रिया हो जाएगी। और परसर्ग रहित अगर वाक्य होता है वह वर्तमान काल का होता है। जैसे गुंजन हंसती है, हंसने का कार्य किसके द्वारा किया जा रहा है? गुंजन के द्वारा। ने परसर्ग का प्रयोग नहीं हो रहा है। देखो यहाँ पे आता है वर्तमान काल, भविष्य काल तथा क्रिया के अकर्मक होने पर ने परसर्ग का प्रयोग नहीं होता है। अब यहाँ पे देखो वर्तमान काल है, यहाँ पे ने परसर्ग का प्रयोग नहीं हो रहा है क्योंकि क्रिया क्या है? अकर्मक की क्रिया है। इतना ध्यान रखना है आपको, ये ये लाइन आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है। वर्तमान काल, भविष्य काल और क्रिया के अकर्मक होने पर ने परसर्ग का प्रयोग नहीं होता है और ने परसर्ग के प्रयोग से जो क्रिया होती है वह भूतकाल की होती है। वर्षा गाना गाती है, वर्तमान काल है, ने परसर्ग का प्रयोग नहीं हो रहा है। और आलोक ने पत्र लिखा, अभी लिखा मतलब लिख चुका है, किसमें चला गया ये, ये जो वाक्य है किसमें चला गया? ये भूतकाल में चला गया। इसमें ने परसर्ग का प्रयोग होने पर क्रिया भूतकालिक क्रिया हो गई। ठीक है, ये हो गया हमारा कर्ता कारक। अब आगे देखते हैं कर्म कारक। कर्म कारक, कर्म कारक का जो विभक्ति चिन्ह होता है, परसर्ग होता है, को होता है, और वाक्य में जिस शब्द पर क्रिया का फल पड़ता है उसे कर्म कारक कहते हैं। कर्म कारक का विभक्ति चिन्ह को है। कर्म कारक शब्द सजीव हो तो उसके साथ को विभक्ति लगती है, निर्जीव कर्म के साथ नहीं। राम ने रावण को मारा, नंदू दूध पीता है। ये चीज़ें हमको पर परसर्ग रहित और परसर्ग सहित हम पहले भी पढ़ चुके हैं क्रिया के साथ में। जो द्विकर्मक क्रिया हमने पढ़ी थी, जो सजीव सजीव क्रिया थी जिसको गौण क्रिया कहते हैं, उसके साथ में को परसर्ग का प्रयोग होता है, और जो मुख्य क्रिया होती है, निर्जीव क्रिया होती है, उसके साथ को परसर्ग का प्रयोग नहीं होता है। ये हम द्विकर्मक क्रिया में पढ़ चुके हैं। जैसे राम ने रावण को मारा, रावण क्या है? रावण सजीव, सजीव, ठीक है, सजीव कर्म है और इसके साथ को परसर्ग का प्रयोग हुआ है। मारा ये मुख्य क्रिया है और इसके साथ में परसर्ग का प्रयोग नहीं होता है। अब यहाँ पे देखो नंदू दूध पीता है, नंदू दूध को पीता है नहीं है, नंदू दूध पीता है। तो दूध क्या है? निर्जीव कर्म है, निर्जीव कर्म के साथ परसर्ग का प्रयोग नहीं होता है। ठीक है, समझ में आ गया। यहाँ पे राम ने रावण को मारा, यहाँ पे सजीव सजीव कर्म है, इसके साथ में परसर्ग का प्रयोग हो रहा है, और ये दूध है, ये जो निर्जीव कर्म है, इसके साथ को परसर्ग का प्रयोग नहीं होता है। ठीक है, जैसे मैंने चाय पी, चाय को पी लिया, तो चाय क्या है, ये चाय जो है वह निर्जीव कर्म है, इसके साथ परसर्ग का प्रयोग नहीं होता है। ठीक है, जैसे पुस्तक को थैले में, नेहा को बुलाओ, शिक्षक छात्रों को पढ़ाता है, तो ये क्या हो गया, शिक्षक छात्रों को पढ़ाता है, छात्रों को, नेहा को बुलाओ। तो ये सारे जो एग्जाम्पल हैं इनमें किसका प्रयोग हो रहा है, को परसर्ग का। और परसर्ग रहित भी जो वाक्य होते हैं उनमें क्या होता है, ये जो पहचान बताई आपको निर्जीव कर्म कारक के साथ नहीं, क्या को विभक्ति का जो प्रयोग होता है वह निर्जीव कर्म कारक के साथ नहीं होता है। नेक्स्ट है करण कारक। करण कारक का जो विभक्ति चिन्ह है वह से द्वारा, से द्वारा, और किसके अर्थ में होता है ये, जुड़ने के अर्थ में। किसके अर्थ में, जुड़ने के अर्थ में। ठीक है, वाक्य में कर्ता जिस साधन या माध्यम से क्रिया करता है अर्थात क्रिया के साधन को करण कहते हैं। वैसे करण का अर्थ भी क्या हो जाता है, साधन ही। करण कारक का विभक्ति चिन्ह से है, से भी आता है, द्वारा भी आता है, जैसे तुलसीदास द्वारा रामचरितमानस की रचना की गई, तो द्वारा भी आता है और से का प्रयोग भी होता है, लेकिन वो जो प्रयोग होता है वह जुड़ने के अर्थ में प्रयोग, अर्थात तो वो साधन का काम करे करता है, उसी साधन के द्वारा कोई दूसरी क्रिया की जा रही है। जैसे ज्योत्सना चाकू से सब्जी काटती है, मैं पेन से लिखता हूँ। अब पेन से लिखने का कार्य हो, हो रहा है, जो लिखने का कार्य वह पेन से, अर्थात तो जुड़ने का कार्य है। चाकू से सब्जी कट रही है, जुड़ने का कार्य है। चाकू क्या है, साधन है, पेन क्या है, साधन है। ठीक है, अब ये जो शब्द है ये बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ये शब्द शुद्धि में बहुत बार पूछा गया शब्द है ज्योत्सना। ज्योत्सना, इसमें तय भी आधा होता है और से भी आधा होता है, तय भी आधा होता है और से भी आधा होता है। तो इस शब्द को अच्छे से देख लेना, ज्योत्सना, ये शब्द शुद्धि में पूछा जाता है। तो ये हो गया आपका करण कारक। जैसे ये तो से के प्रयोग से थी, चाकू से, पेन से, अब द्वारा का प्रयोग से और एक एग्जाम्पल देख लो। जैसे वह वह रेलगाड़ी द्वारा, वह रेलगाड़ी द्वारा दिल्ली गया।
वह रेलगाड़ी द्वारा दिल्ली गया। अब यहाँ पे देखो द्वारा, द्वारा किसका कार्य कर रहा है? साधन का। वे रेलगाड़ी से दिल्ली गया है तो द्वारा है, ये भी क्या है? ये भी करण कारक का ही परसर्ग है, ठीक है। जैसे बालक कलम से लिखता है, मुझे पत्र के द्वारा सूचित कीजिए, ठीक है, मुझे पत्र के द्वारा सूचित कीजिए। तो ये सब किसमें? करण कारक में। अब इन दोनों में अंतर कैसे करेंगे, अपादान में और करण कारक में? जैसे आकाश से पानी बरसा, एक वाक्य मैं लिख दूं आपके सामने, आकाश से पानी बरसा। अब बारिश हो रही है और आकाश से पानी नीचे धरती पर आ रहा है, अर्थात आकाश जो बादलों में पानी था वह अलग हो रहा है बादलों से और नीचे कहाँ आ रहा है? धरती पर आ रहा है, ठीक है। तो वहाँ पे अलग होने, ये जो से है ये अलग होने का कार्य कर रहा है। वे दिल्ली से, वे कल दिल्ली से प्रस्थान करेंगे, ठीक है। ये तो रेलगाड़ी द्वारा दिल्ली पहुंचा, उसी के साथ रेलगाड़ी में ही तो बैठा है, जुड़ने का कार्य है। और जैसे वह कल दिल्ली से प्रस्थान करेगा, अर्थात तो दिल्ली से किसी अन्यत्र स्थान पर चला जाएगा, ठीक है, समझ रहे हो ना, अन्यत्र स्थान पर चला जाएगा तो वहाँ पर जो अलग होने का कार्य है वहाँ पर अपादान कारक हो जाएगा। तो ये हो गया आपका करण कारक। करण और अपादान में आपको किस प्रकार से डिफरेंट पता करना है वो भी पता चल गया। नेक्स्ट है संप्रदान कारक। इसका जो कारक चिन्ह होता है के लिए होता है, को होता है, के वास्ते होता है। संप्रदान, प्रदान, वैसे सम उपसर्ग प्लस प्रदान जो मूल शब्द है, और प्रदान का अर्थ होता है किसी को कुछ देना, प्रदान करना, ठीक है। तो संप्रदान का अर्थ होता है देना। वाक्य में कर्ता जिसे कुछ देता है अथवा जिसके लिए क्रिया करता है उसे संप्रदान कारक कहते हैं। संप्रदान कारक का विभक्ति चिन्ह के लिए है, किंतु जब क्रिया द्विकर्मी हो तथा देने के अर्थ में प्रयुक्त हो तो वहाँ को विभक्ति भी प्रयुक्त होती है। मैंने बताया था कि के लिए या को या के वास्ते, के निमित्त, एक और भी आता है के निमित्त, ठीक है। भी मोहन ने गरीबों के निमित्त कम्बल खरीदे, ठीक है। तो के निमित्त, के वास्ते, के लिए या को, ये सब विभक्ति चिन्हों का प्रयोग होता है संप्रदान कारक में। ये जो को है ये कर्म कारक में भी प्रयोग हो किया जाता है, लेकिन किस प्रकार से हम पहचानेंगे, कुछ एग्जाम्पल देखते हैं आगे।
अब आलोक माँ के लिए दवाई लाया, आलोक माँ के लिए दवाई लाया। अब माँ के निमित्त दवाई लाया, माँ बीमार है इसलिए दवाई लाई गई है, अर्थात किसी को कुछ देने के अर्थ में या किसी के लिए कुछ किया जाए, ठीक है। तो क्या कर रहा है आलोक, अपनी माँ की सेवा कर रहा है, उसके लिए क्या लाया है, दवाई लाया है। मीनाक्षी ने कविता को पुस्तक दी। अभी आया था इसमें कि जो को परसर का प्रयोग होता है क्रिया जब द्विकर्मी हो, तो यहाँ पर जो देना क्रिया है द्विकर्मी क्रिया है, द्विकर्मक क्रिया है, कविता को और पुस्तक। यहाँ पे कविता भी क्या है, कर्म है, और पुस्तक भी क्या है, कर्म। ये सजीव कर्म है, गौण कर्म है, ये निर्जीव कर्म है, ये मुख्य कर्म है। सजीव कर्म गौण कर्म के साथ को परसर का प्रयोग हो रहा है और निर्जीव कर्म के साथ को परसर का प्रयोग नहीं हो रहा है। अब कैसे पता करेंगे कि ये कर्म कारक है या संप्रदान कारक? अब देखो, मीनाक्षी ने कविता को पुस्तक दी। अब ये जो पुस्तक दी, अगर उसे थोड़ी देर के लिए पुस्तक दी गई है और वापस लेने के अर्थ में है, तब तो ये किसमें चला जाएगा, किसमें चला जाएगा, कर्म कारक में। लेकिन अगर उसी उसको देने के अर्थ में उसे दे दी गई है कोई चीज़, तो वह किसमें जाएगा, संप्रदान कारक में। जैसे एक उदाहरण से आप बहुत अच्छी तरह से समझ जाओगे। लता ने लता ने भिखारी को भिखारी को कपड़े दिए कपड़े दिए। अब एक वाक्य है और एक वाक्य और लिख देती हूँ मैं, जैसे लता ने लता ने धोबी को धोबी को कपड़े दिए, ठीक है। लता ने भिखारी को कपड़े दिए और लता ने धोबी को कप, कपड़े दिए। दोनों में को परसर का प्रयोग हो रहा है और दोनों में ही देने का अर्थ तो आ रहा है, दोनों में ही किसका दिए दिए देने का अर्थ आ रहा है, लेकिन क्यों दिया जा रहा है उसको हम इस वाक्यों के अर्थ के माध्यम से पता करेंगे कि लता ने भिखारी को कपड़े दिए, अर्थात कोई गरीब था उसको कपड़े दे दिए, उसकी जो देने का अर्थ है उसको पहनने के लिए कपड़े दिए हैं। अब लता उन कपड़ों को वापस नहीं लेगी, अर्थात भिखारी को जो दान में दिया जाता है वो देने के अर्थ में प्रयोग होता है। और लता ने धोबी को कपड़े दिए, धोबी को कपड़े क्यों दिए जाते हैं? धोबी को कपड़े धुलने के लिए दिए जाते हैं, अर्थात धोबी जब उन कपड़ों को धोएगा तो वापस लता को दे के जाएगा। तो यहाँ पे जो धोबी को कपड़े दिए जा रहे हैं वो देने के अर्थ में नहीं है, और ये जो भिखारी को कपड़े दिए जा रहे हैं वो देने का अर्थ दे रहे हैं। तो यहाँ पे ये जो को परसर्ग है ये किसकी है? ये संप्रदान कारक है। यहाँ पे क्या है? संप्रदान कारक, देने के अर्थ में। और यहाँ पे जो को परसर्ग है ये है आपका कर्म कारक। ये क्या है? कर्म कारक। अब समझ में आ गया होगा आपको। अब देखते हैं आगे। अतः द्वितीय वाक्य में कविता संप्रदान कारक होगा, क्योंकि दी क्रिया द्विकर्मी है। ये जो मैंने अभी बता ही दिया था, दो कर्म है। भिखारी को भीख दो, यहाँ को शब्द के लिए, शब्द के लिए के अर्थ में आया, अर्थात जो भीख है वह भिखारी के लिए है, भिखारी के लिए भीख देना है, देने के अर्थ में है। ठीक है, अब नेक्स्ट है अपादान कारक। अपादान से द्वारा अलग होने के अर्थ में, किसके? अलग होने के अर्थ में। डेफिनेशन हो जाएगी, वाक्य में जब किसी संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से एक वस्तु या व्यक्ति का दूसरी वस्तु या व्यक्ति से अलग होने या तुलना करने के भाव का बोध होता है, जिससे अलग हो या जिससे तुलना की जाए उसे अपादान कारक कहते हैं। इसकी विभक्ति भी से है, किंतु यहाँ से पृथक या अलग का बोध कराता है। विभक्ति चिन्ह से, से और किसकी है? करण कारक की भी विभक्ति क्या है? से है, लेकिन यहाँ पे क्या पृथक या अलग होने का बोध कराता है, ये पहचान आपको देखनी है। अब देखो यहाँ पे पेड़ से पत्ता गिरता है, पत्ता जो था पेड़ पे लगा हुआ था, लेकिन अब क्या है, पेड़ से अलग हो गया है, तो ये से क्या है, अलग होने का अर्थ दे रहा है। पेड़ से पत्ता गिरता है, अलग होने का अर्थ, जैसे मैंने एक एग्जाम्पल बताया था, आकाश से पानी बरसा। ठीक है, अगला है कविता सविता से अच्छा गाती है। अब इसको देखो, जिसे अलग हो या जिससे तुलना की जाए, तुलना जहाँ पे की जाए वहाँ भी क्या होता है, वहाँ भी अपादान कारक होता है। ये भी जो अलग होने का ही भाव है, जो सविता है वो गाती है, अच्छा गाती है, लेकिन कविता उससे भी अच्छा गाती है, अर्थात इससे तो अलग ही गा रही है, उससे अच्छा तुलना की जा रही है। तो जहाँ पर तुलना की जाए वहाँ पर भी क्या होता है, अपादान कारक होता है। नेक्स्ट है संबंध कारक, और इसके जो ये हैं विभक्ति चिन्ह का, के, की, रा, रे, री, मेरा, मेरी, मेरे, ठीक है, उसका, उसकी, उसके, ठीक है, मीरा का, मीरा की, बहन, भाई, घर, पेन, पुस्तक जो है, और ना, ने, नी, ठीक है, अपना, अपनी, अपने, ये सब किसमें आते हैं, संबंध कारक में। जब वाक्य में किसी संज्ञा या सर्वनाम का अन्य संज्ञा या सर्वनाम से संबंध हो, जिससे संबंध हो उसे संबंध कारक कहते हैं। और इनके ये विभक्ति चिन्ह हैं, जैसे अजय की पुस्तक गुम गई। अब यहाँ पे जो को है ये पुस्तक और अजय के मध्य क्या है, संबंध प्रकट कर रही है। अजय की पुस्तक गुम गई। तुम्हारा, ये तो का के की हो गया, ये रा रे री, तुम्हारा चश्मा यहाँ रखा है, चश्मा का संबंध प्रकट हो रहा है, तुम्हारा चश्मा यहाँ रखा है। और अपना कार्य स्वयं करें, यहाँ पे कि ना ने नी जो प्रयोग था उसका प्रयोग हो रहा है, ना ने नी, ठीक है। जैसे जैसे मेरी साइकिल लाल है, ठीक है। मीरा आदित्य की बहन है, यह आदित्य का घर है। तो ये सब क्या है, ये शब्द वाक्य में जो संज्ञा सर्वनाम है उनके साथ में क्या संबंध प्रकट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका संबंध कारक। अब आगे आता है अधिकरण कारक। में पर पे, में पर पे, ये क्या है, अधिकरण कारक का कारक चिन्ह है। वाक्य में प्रयुक्त संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से क्रिया के आधार का बोध होता है उसे अधिकरण कारक कहते हैं। अर्थात जो संज्ञा सर्वनाम होती हैं उनके जिस रूप से क्रिया के स्थान या समय, स्थान समय या आधार का बोध होता है। अब ये स्थान समय या आधार का बोध होता है उसे क्या कहेंगे, अधिकरण कारक कहेंगे। इसकी विभक्ति चिन्ह क्या है, में पे पर है। जैसे पक्षी आकाश में उड़े रहे हैं, पक्षी कहाँ उड़ रहे हैं, स्थान का बोध करवा रहे हैं, आकाश में उड़े रहे हैं। मेज पर पुस्तक रखी है, मेज पर पर पुस्तक रखी है। और जैसे एग्जाम्पल हो जाएगा, घर में, घर में कोई नहीं है, घर में कोई नहीं है। जैसे कुत्ता सड़क पर घूम रहा है, शेर कुएं में कूद पड़ा। और एक और वाक्य देखते हैं, जैसे वह वह अगले साल आएगा। कब आएगा, अगले साल आएगा। रीट एग्जाम 2023 में है, ठीक है। तो यहाँ पे भी ना में का प्रयोग हो रहा है, ना पे का प्रयोग हो रहा है, ना पर का, फिर भी इसमें कौन सा कारक है, अधिकरण कारक। जैसा कि मैंने अभी बताया कि क्रिया के स्थान समय या आधार का बोध होता है, स्थान समय या आधार का। तो ये क्या है, समय का बोध हो रहा है, कब आएगा, अगले साल आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी कौन सा कारक होगा, अधिकरण कारक होगा, ठीक है।
और ये है अपना संबोधन कारक जिसका विभक्ति चिन्ह होता है हे, ओ, अरे आदि। वाक्य में जब किसी संज्ञा या सर्वनाम को पुकारा या बुलाया जाता है, अर्थात जिसे संबोधित किया जाए उसे संबोधन कारक कहते हैं। संबोधन कारक के विभक्ति चिन्ह हे, ओ, अरे है। संबोधन कारक के बाद संबोधन चिन्ह ये जो अर्धविराम या अल्प विराम लगाया जाता है और ये जो संबोधन चिन्ह है विस्मय बोधक चिन्ह ये लगाया जाता है। जैसे हे प्रभु रक्षा करो, यहाँ पर तो क्या है, यहाँ पर विस्मय बोधक चिन्ह का प्रयोग हो रहा है। और यहाँ पे देखो ये या तो अर्ध विराम या अल्प विराम लगाया जाता है या फिर ये संबोधन चिन्ह विस्मय बोधक चिन्ह लगाया जाता है। जैसे अरे मोहन यहाँ आओ, तो ये भी क्या है, ये भी किसी को बुलाने के अर्थ में, किसी को संबोधित करने का जो अर्थ दे रहा है, अरे मोहन यहाँ आओ, तो यहाँ पे किसका प्रयोग हो रहा है, अल्प विराम का प्रयोग हो रहा है। ठीक है, जैसे हे भगवान, हे भगवान सबको सद्बुद्धि दो, हे भगवान सबको सद्बुद्धि दो, ये हो गया आपका संबोधन कारक। ठीक है, जैसे अरे श्रवण इधर तो आओ आदि, ये होता है आपका कारक का। सर्वनाम में कारक साथ ही होते हैं, इसका संबोधन कारक नहीं होता है। तो ये कुछ पहचान थी आपकी और कारक का अपना टॉपिक समाप्त होता है। नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलते हैं अगली क्लास में। धन्यवाद।